हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर CUET का फॉर्म फिल करना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट ये है कि दो तीन ऐसे पॉइंट्स है जिसके बारे में आपको जानना ज़रूरी है। अगर आपको पता नहीं है तो देन आप किसी भी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन आप नहीं ले पाएंगे। इसलिए ज़रूरी है कि सबसे पहले जो पॉइंट बताया गया है या जो CUET ने सारे स्टूडेंट्स को जो नोटिस दिया है उस नोटिस पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा, पढ़िएगा। उससे पहले मैं थोड़ा आपको दिखा दूं कि आपको कैसे फॉर्म फिल करना है, कहां से फॉर्म फिल करना है वो, एंड देन आपको जो मेन पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है उस पर बारे में बात करेंगे। सबसे पहले गूगल पे जाएंगे, आप सर्च कर सकते हैं N T A. N T A search करने के बाद इस तरीके का आइकन आएगा, आप, आपको इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। याद रखें आप एन टी ए के वेबसाइट पे भी जाकर जो भी Updates आते हो उसको लेकर अपडेटेड रह सकते हैं। एक बात और ऐड कर दें, मोस्ट प्रोबेबली ऐसा होगा आज कि जो CUET का जो फॉर्म है वो आज से फिल नहीं हो पाएगा। जिस तरीके से जेईई मेन के फॉर्म को एक्सटेंड किया गया है, सेम वे आपका भी फॉर्म को एक्सटेंड किया जा सकता है। उसकी बड़ी वजह यह है कि अभी अ, सभी यूनिवर्सिटीज़ ने ज़रूर कहा है कि पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन किसी यूनिवर्सिटीज़ ने भी एक्सेप्ट Jamia और इसके अलावा Gujarat university and central university of south Bihar, तीन यूनिवर्सिटी ऐसे हैं जो अपना, अ, जो एडमिशन का प्रोसीजर खासकर यूजी कोर्स में किस तरीके से लिया जाएगा उस पर उन्होंने नोटिफाई कर दिया है। बाकी इसके अलावा जितने भी यूनिवर्सिटी है, चाहे वो AMU हो, JNU हो, BHU हो, DU हो, उन सभी यूनिवर्सिटीज़ का, अ, एडमिशन का जो प्रोसीजर वो अभी तक नहीं बताया गया। इस वजह से फॉर्म हो सकता है कि आज से फिल नहीं हो। आप कहेंगे कि आखिर इन सभी के नोटिफिकेशन आने का क्या मतलब है? बड़ा सिंपल, CUET का जो नोटिफिकेशन आया है या CUET ने जो नोटिफाई किया है, सारे को स्टूडेंट्स को यही कहा है कि जिस भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं पहले उस यूनिवर्सिटीज़ का eligibility criteria देख लीजिए, और दूसरा जो एडमिशन का प्रोसीजर है या सिलेक्शन का जो प्रोसीजर है वो, वो किस तरीके से लेंगे वो उसको देख लीजिए, एंड उसके बाद फिर आप CUET का फॉर्म फिल करिए। एक बात और ऐड कर दें, जब एक बार आप CUET का फॉर्म फिल कर देंगे दोबारा आपको मौका नहीं मिलेगा फिल करने का, क्योंकि जो भी स्टूडेंट मल्टीपल फॉर्म फिल करेंगे उनका रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये आपको नोटिस करना है। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप एटलीस्ट जो है वन वीक वेट कर लीजिए, उसके बाद अप्लाई करिएगा। उसकी बड़ी वजह ये होगी कि अगर आपका सोचते हैं कि नहीं मुझे DU में भी अप्लाई करना है, अ, Jamia में भी अप्लाई करना है, BHU में भी अप्लाई करना है या और भी बाकी यूनिवर्सिटी में भी अप्लाई करना है, तो ज़रूरी है सबसे पहले कि उस यूनिवर्सिटीज़ का eligibility criteria है क्या है, एडमिशन का प्रोसीजर उसने क्या रखा है, मतलब सब्जेक्ट जो चार सेक्शन की जो बात हो रहा है पेपर सिलेक्शन का, उसमें कौन-कौन से वो पेपर रखना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, तो वो आपको चूज़ करना होगा। देन उसके बाद फिर आप जो है, अ, इस, अ, मतलब फॉर्म फिल कर पाएंगे या फॉर्म फिल करेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट, अ, सबसे बड़ा अपडेट यही है कि सबसे पहले हर यूनिवर्सिटीज़ का आपको नोटिफिकेशन चेक करना होगा। जैसे बड़ा सिंपल मैं आपको Jamia से क्लियर करता हूँ। Jamia में अगर बाय द वे किसी स्टूडेंट को हिस्ट्री में एडमिशन लेना है, बीए हिस्ट्री में, तो उनको डोमेन सब्जेक्ट में भी बीए हिस्ट्री आपको अच्छे से पढ़कर पढ़ना होगा। और बाकी जो है लैंग्वेज टेस्ट हो गया और जनरल टेस्ट, इस पर अभी फाइनल नहीं आया, लेकिन ये कि डोमेन सब्जेक्ट पे Jamia ने क्लियर कर दिया कि हिस्ट्री एटलीस्ट उस स्टूडेंट को पढ़ना पड़ेगा। लेकिन वही अगर आप CUSB के देखेंगे नोटिफिकेशन पे, तो उसने यही कहा है कि अगर मान लीजिए किसी स्टूडेंट को बी एल एल बी में लेना है तो उनको ये कहा गया कि आप हिस्ट्री भी पढ़ना होगा, ज्योग्राफी भी, पॉलिटी, इकोनॉमी, एप्टीट्यूड, ये सभी उनको पढ़कर देना होगा। तो अगर Jamia और सी के हिसाब से कंपेयर करके देखेंगे तो ऐसा नहीं लग रहा कि चार पाँच सब्जेक्ट वहाँ ज़्यादा पढ़ना पड़ रहा है और Jamia में जो है कम पढ़ना पड़ पड़ रहा है कोर्स के हिसाब से देखें तो। तो ये चीज़ें है जो फ़र्क कर रहा है और यही चीज़ें हर यूनिवर्सिटी में फ़र्क करेगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पहले हर यूनिवर्सिटीज़ का वो नोटिफिकेशन देख लीजिएगा उसके बाद, और अभी सिर्फ तीन ही यूनिवर्सिटीज़ का नोटिफिकेशन है, इसलिए आपको ध्यान देना है। बाकी करना कुछ नहीं है, फॉर्म फिल करने को लेकर मोस्ट प्रोबेबली डेट एक्सटेंड होंगे, हालांकि आज है, आज से था स्टार्ट होने, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली इनके एक्सटेंड होंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप सिंपली क्या करेंगे, CUET Samarth सर्च कर लीजिएगा। जैसे जब C U E T Samarth dot A C dot in search करेंगे इस तरीके का आइकन आएगा। यहाँ पे साफ लिख रहा है एप्लीकेशन लाइव, लेकिन ये अभी तक एप्लीकेशन लाइव नहीं, जो कि आज का टाइम सफिशिएंट होता है, इसलिए नहीं लाइव हो पाया है। एक बड़ी वजह ये कि अभी बहुत कम यूनिवर्सिटी जो है अपना नोटिफिकेशन निकल पाए, इसीलिए जो है अभी नहीं रिलीज़ किया जा रहा है। हो सकता है दो एक्सटेंड किया जाए इसको। अब हम बात करते हैं फाइनल आपको कैसे पता समझ में आएगा। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि आप वो जो नोटिफिकेशन है उसको अच्छे से बार बार पढ़िए। इसमें नोटिस क्या करने वाली बात है, जैसे आप फॉर्म फिल करने जाएंगे तो उस टाइम आपसे पूछेगा कि भाई आप लैंग्वेज में क्या लेना चाहते हैं, हिंदी में लेना चाहते हैं इंग्लिश में, तो जो चूज़ करेंगे वो आपको चूज़ करना पड़ेगा। अभी आपको कैसे पता चलेगा भाई मुझे क्या चूज़ करना है, तो आप वो यूनिवर्सिटीज़ को देख लीजिए ना। अब पता लगे आप जो है पेपर ज़्यादा सेलेक्ट कर लिया और उस यूनिवर्सिटी में वो पेपर पूछ ही नहीं रहा, तो ऐसे में आपके लिए दिक्कत हो सकता है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप यूनिवर्सिटी का नोटिफिकेशन देख लीजिएगा। तो लैंग्वेज में कोई एक आप चूज़ करेंगे, बाकी मैक्सिमम आप तीन चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम एक तो चूज़ करना ही पड़ेगा। ये हो गया। इसके अलावा डोमेन सब्जेक्ट की बात करें तो उसमें मैक्सिमम सत्ताईस है, मिनिमम जो है वन चूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये डिसाइड कौन करेगा, यूनिवर्सिटी। यहाँ पे साफ लिखा हुआ रहा है कि choosing option from each section is not mandatory, मतलब सारे मैंडेटरी नहीं है, लेकिन choice should match the requirement of desired university, यानी कि जो आप चॉइस करेंगे वो यूनिवर्सिटी, जिस यूनिवर्सिटी में आप देना चाह रहे हैं उस यूनिवर्सिटीज़ में ये होना चाहिए, लिस्ट में नाम आना चाहिए। अब बड़ा सिंपल, अगर बाई the way जिस स्टूडेंट को Jamia के भी हिस्ट्री के लिए देना होगा तो सिंपली Jamia के भी हिस्ट्री के लिए उनको डोमेन सब्जेक्ट में क्या करना पड़ेगा, हिस्ट्री सेलेक्ट करना पड़ेगा और इनमें लैंग्वेज सेलेक्ट करना पड़ेगा और इसके बाद जनरल टेस्ट। तो ये अगर Jamia के हिसाब से देखा जाए तो तीन सेक्शन को सेलेक्ट करना पड़ेगा। इस तरीके से अभी तो आया ही नहीं, इसलिए आपको कन्फ्यूजन भी हो रहा है। अगर बाई the way AMU का आ गया होता या DU का आ गया होगा, आ गया होता तो आपको फाइनल पता चल जाएगा। लेकिन अभी मैं बार बार कह रहा हूँ कि आपको ये सेलेक्ट करना हो कि हाँ भाई आप जिस भी यूनिवर्सिटी में लेना चाहते हैं उस यूनिवर्सिटीज़ के क्या क्या रिक्वायरमेंट है एडमिशन्स को लेकर, एंट्रेंस को लेकर, फिर उसके बाद आपको टेस्ट देना पड़ेगा। तो इस तरीके से होने वाला होगा जो मैंने आपको बताया। बाकी है कि इसको फिर से पढ़ लीजिएगा, नहीं समझ में आया तो कमेंट करिएगा। बाकी मैं आपको सारे स्टूडेंट्स कहूँगा कि एटलीस्ट जो भी स्टूडेंट्स इस बार यूजी कोर्स में CUET के थ्रू एडमिशन लेना चाहता है, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटीज़ में, क्योंकि अभी जो CUET होना है वो CUET सिर्फ यूजी कोर्स की बात चल रहा है, पीजी कोर्स का नहीं। लेकिन खैर यूजी कोर्स में भी B A, B S C, B com का ही बात चल रहा है, उसमें बी एल एल बी भी जा सकते हैं, बी एड भी जा सकते हैं, कुछ कुछ university B A, B Ed जाएंगे, बी एल एल बी जाएंगे, लेकिन Jamia का जो है सिर्फ आठ ही कोर्स जाएगा। बाकी अदर यूनिवर्सिटी का इन्फॉर्मेशन आ जाने के बाद आपको बताया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल अभी मैं यही कह सकता हूँ कि कोई भी स्टूडेंट्स अभी CUET का फॉर्म फिल ना करे, वो एटलीस्ट वन वीक का टाइम इंतजार करे। क्यों? क्योंकि आप जिस यूनिवर्सिटी में आप देना चाहते हैं पहले उस यूनिवर्सिटी का नोटिफिकेशन या CUET क्या वहाँ हो रहा है या नहीं, इसको लेकर पहले क्लियर हो जाए, उसके बाद फॉर्म फिल करिए। बाकी है कि इस पर सेपरेट वीडियो आ जाए कैसे फिल करना है। आने वाले जो भी अपडेट आता है उसको लेकर अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.